Hello Viewers, good morning. और आज है संडे। संडे मॉर्निंग में चाय बना रही हूँ, उसके साथ दो ब्रेड टोस्ट मैंने खा लिया। ब्रेड लाई थी मैंने तो एक दिन पहले, तो वही टोस्ट बनाकर मैंने खा लिया। मसाला चाय बनाई हूँ, थोड़ा मैंने जिंजर डाली हूँ इसमें। देखिए मैंने चाय के साथ अपना दिन स्टार्ट की हूँ। समर भी स्टार्ट हो गया है अभी। देखिए इतना सा दूध बचा है, एक कल का है, जो जर्सी काऊ का मैंने दूध लाई थी डी मार्ट से, और मैंने कर्ड घर में जमा कर रखा है। ये जर्सी दूध से ही मैंने ये कर्ड बनाया है। जर्सी काऊ का जो दूध रहता है ना, वो डी मार्ट में मुझे वन लीटर पैकेट मिला था, तो मैं लेकर आई थी। तो आधा मैं लीटर मैंने पीने के लिए यूज़ किया और आधा लीटर मैंने कर्ड बनाया। जर्सी काऊ का जो दूध होता है हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और मैं यहाँ पंपकिन का मैं सांभर बना रही हूँ, ऐश गार्ड का। देखिए ऐश गार्ड का सांभर बनाने के लिए ये सारे चीज़ें चाहिए। सो किया हुआ चना दो टीस्पून और ग्रीन चिल्ली, कोकोनट, थोड़ा कोरिएंडर, धनिया पत्ता और गार्लिक, जिंजर, ये सभी कुछ हमको आ, मिक्सी में पीसना है, अच्छे से चटनी की तरह पीसना है। चना दाल जो रहता है एक घंटे आप दो चम्मच भिगो कर रखिए पानी में, बाद में उसको देखिए इसके साथ मिलाकर पेस्ट कर देना है अच्छे से। आज मैं बना बना रही हूँ ऐश गार्ड का curd sambar, जो हम कन्नड़ा में साउथ लैंग्वेज में कहते हैं मज्जिगे सांबार, बूदू कुंबड़काई मज्जिगे सांबार। देखिए मैंने धनिया पत्ता भी डाला है, साल्ट भी स्वादानुसार डाली हूँ। चटनी मैंने बना दिया और यहाँ एक कढ़ाई रखी हूँ, जीरा मस्टर्ड मैंने तड़का लगाया और उसके बाद थोड़ा करी लीव्स और उसके साथ प्याज मैंने कट करके डाली हूँ। और यहाँ मैंने ऐश गार्ड को छोटे छोटे कट किया और बॉईल करने के लिए रखा है। एक थोड़ा सा आधा टीस्पून मैंने नमक भी डाला है ऐश गार्ड बॉईल होने के लिए। ये प्याज थोड़ा ब्राउनिश पिंक कलर आना है। देखिए जो मैंने चटनी पीसी थी ना कोकोनट और चना दाल, वो सभी मैंने उसमें ऐड किया कढ़ाई में। थोड़ा वो फ्राई होना है और और इमीडिएट हम थोड़ा सा पानी या वो ऐश गार्ड को हम मिक्स कर देंगे। देखिए मैंने दूसरा बर्तन में ले लिया क्योंकि अभी इसमें बड़े बर्तन में मुझे बनाना है, ज़्यादा रहेगा, कर्ड भी ज़्यादा है, इसलिए मैंने इस पर ही ले लिया। और ये सभी कुछ मिक्स करना है अभी।
Ash gourd mix करने के बाद अभी मैं तड़का लगाई हूँ। स्वादानुसार मैंने नमक भी डाला है इस सांभर में। जो curd था ना, उस curd को हमने इसमें मिक्स किया है, फेंट लिया है curd को फेंट कर और इस सांभर में हमने मिक्स किया है। आधा लीटर curd इसके लिए चाहिए हमें, इतना इस बर्तन में जो बनाई हूँ इस क्वांटिटी के लिए। चार पांच लोग हैं तो आधा लीटर curd काफ़ी है। उसके साथ 250 ग्राम ash gourd आपको चाहिए, एक दो प्याज आपको चाहिए। अगर आप प्याज अगर जिंजर गार्लिक नहीं खाते हैं तो स्किप करके सिर्फ कोकोनट धनिया पत्ता भी आप यूज़ कर सकते हो। मेन इंग्रेडिएंट है curd. देखिए मजगे sambar with संडगे हपड़ा एंड राइस, घी के साथ बहुत ही यमी टेस्ट रहता है इसका। आप चाहे तो खीर भी बना सकते हो। और मैं यहाँ पर थ्री थर्टी हुआ है, मैं खाने के लिए बैठ गई हूँ। फ़ैन भी मैंने ऑन किया है और मैंने घर का दरवाज़ा मेन डोर भी मैंने ओपन करके यहाँ बैठकर खा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बना है, स्वादिष्ट बना है मजगे सांभर। मुझे और मेरे बेटे को बहुत पसंद है, मैं भी बहुत लाइक करती हूँ। समर में तो इसे खाने से ना आपकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत ठंडा रहेगा। तो और मस्तिष्क के लिए, हमारे ब्रेन के लिए भी ash gourd बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ज़्यादातर साउथ इंडियन अयंगारी ब्राह्मण्स फैमिली में ज़्यादा बनाते हैं इसको। अब जो ash gourd के संडगे हपड़ा भी बनाते हैं, जो पापड़ और सभी कुछ। मैंने इस छोटे से बर्तन में मैं लेकर यहाँ बैठी हूँ। राइस भी बहुत गर्म है और सांभर भी बहुत ही गर्म है। राइस के साथ मैंने एक चम्मच घी ली हूँ। मेरी आ, आ, मुझे ये ये सारे घर में जो हम बनाते हैं खाना, वो मुझे बहुत पसंद आता है। बनाने के बाद आराम से बैठकर खाने में जो खुशी रहती है वो अलग एक तरफ। और मेरी मम्मी भी, मेरी मम्मी का हाथ का खाना मैं हमेशा बहुत मिस करती हूँ, वो बहुत हाइजीन और अपने उनके हाथ का खाना मुझे बहुत याद आता है हमेशा। लेकिन क्या करे, वो वहाँ पर है, मैं यहाँ पर हूँ। और इस बाउल में मैंने आधा चावल खाऊंगी, पूरा नहीं। ये देखिए, ये है जीरा का फिल हुआ वो चिल्ली कहते हैं हम। और ये सारे हपड़ा संडगे पापड़ इस सांभर के साथ ही वो टेस्ट आएगा। और मैं तो खीर भी मिस कर रही हूँ, सेमिया खीर, सेवैया खीर रहता तो अच्छा होता, लेकिन अभी मैं नहीं बना सकती। कभी फिर कभी मैं बनाऊंगी। अभी घर का काम भी बहुत सारे हैं।
मेरी मम्मी का सेवेंटी टू एज है, वो हार्ट सर्जरी भी हुआ है उनका, लेकिन फिर भी वो बहुत एक्टिव रहती है। खाना बनाने में भी उनको खुशी रहता है, हमें भी बनाकर खिलाती है। मैं भी जब भी मायके जाती हूँ तो मुझे मुझे जो पसंद है वो सारे चीज़ें वो बनाकर मुझे खिलाती है। देखिए ये मजगे सांभर में ले रही हूँ, खा रही हूँ। अभी थाली में सब कुछ परोस कर मैं बैठ गई हूँ। मैंने सुबह परोठा खाया था, दाल परोठा विथ curd मैं खाई थी और उसके बाद मैंने पोमोग्रेनेट और ग्रेप्स भी खाई थी। अभी फ्रूट्स का सीज़न है तो रोज़ एक एक फ्रूट्स को एक या दो, कम से कम एक फ्रूट तो हमको खाना ही है, मस्ट एंड शुड. आपका शाम कभी भी खाइए, ट्वेल्व पी एम खाइए या थ्री पी एम खाइए, एक फ्रूट खाना ही है। मैं खाई थी, अभी राइस खा रही हूँ। शाम को फिर से परोठा खाऊंगी। तो नेक्स्ट व्लॉग में मिलूँगी। बाय।